ई श्रम की पहली किस्त कब आएगी? आपको मैं लाइव दिखाता हूँ सर्च मार के। E Sharm card पहली बार किस्त कब आएगी? E Sharm card पहली किस्त कब मिलेगी? E Sharm card पहली किस्त कब आएगी? ये सवाल ई श्रम कार्ड धारकों के मन जरूर है। असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले मजदूरों के लिए सरकार ने E Sharm card बनाने का शुरुआत की थी। वहीं अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो आप असंगठित क्षेत्र में काम कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश के निवासी हैं। उत्तर प्रदेश सरकार ने ई श्रम कार्ड धारकों को 500 प्रतिमाह देने का ऐलान किया है। यदि आपने 31 दिसंबर 2021 के पहले ई श्रम पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो आपको 500 प्रतिमाह दिसंबर से मार्च तक दिया जाएगा। ये पैसा आपको दो किस्तों में देना दिया जाना सुनिश्चित किया गया है। E Sharm card धारकों की पहली किस्त कब मिलेगी, इसे जानने के लिए आप हमारे साथ बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इस तरह के वीडियो आपको देते रहें। इस मतलब इस पोस्ट को, इस वीडियो को आप शेयर करना। उत्तर प्रदेश में लगभग तीन करोड़ श्रम कार्ड धारकों को 2000 देने का ऐलान किया है। इकतीस दिसंबर से पहले ई श्रम पोर्टल पर रजिस्टर श्रमिकों को 1000 की पहली किस्त कब मिलेगी, ये जानना बेहद ज़रूरी है। आज हम आपको बताने वाले हैं ई श्रम कार्ड धारकों को 500 कब से मिलना स्टार्ट हो जाएगा। क्या इकतीस दिसंबर के बाद E Sharm card बनाने वाले को 500 मिलेगा? यदि आप उत्तर प्रदेश के निवासी हैं और आपके ई श्रम पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन किया है तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि उत्तर प्रदेश सरकार ने 500 प्रतिमाह देने का उन श्रमिकों को ऐलान किया था जिनका ई श्रम कार्ड इकतीस दिसंबर 2021 से पहले का बना हुआ होगा। यदि आपने ई श्रम पोर्टल पर 31 दिसंबर 2021 से पहले आवेदन किया कर दिया है तो आपको 2002 किस्तों में दिए जाएंगे। क्या यूपी लेबर कार्ड 500 आरएस मिलेंगे? क्या यूपी लेबर कार्ड धारकों को 500 प्रतिमाह मिलेगा? सबका क्वेश्चन एक ही है। वही उत्तर प्रदेश सरकार ने लेबर मजदूर कार्ड धारकों को भी 500 प्रतिमाह देने का ऐलान किया है। यदि आप उत्तर प्रदेश में लेबर मजदूर कार्ड धारक हैं तब भी आपको भरण पोषण भत्ती स्कीम का लाभ दिया जाएगा। सरकार ने बताया कि लगभग छियासठ लाख भवन एवं संनिर्माण कर्मकार की वेबसाइट पर श्रमिक रजिस्टर है, इसको भी भरण पोषण भत्ता के तहत 2000 मार्च तक दिया जाना है। श्रम कार्ड धारकों को कैसे मिलेगा 500 प्रतिमाह? यदि आपने श्रमिक पोर्टल पर ही ई श्रम पोर्टल के लिए रजिस्ट्रेशन किया है तो सरकार ने 2000 मार्च तक देने का ऐलान किया है। यदि आपने E Sharm card बनवाया बनवा लिया है तो आपको प्रतिमाह 500 पर दिया जाएगा। ये स्कीम उत्तर प्रदेश सरकार ने भरण पोषण भत्ते के नाम से स्टार्ट किया है। उसके लिए केवल आपको ई श्रम पोर्टल रजिस्ट्रेशन करना है और आपको किसी भी प्रकार का फॉर्म नहीं भरना है। आपको 500 प्रतिमाह सीधे आपको बैंक खाते में भेज दिया जाएगा। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको भी पाँच सौ रुपये प्रतिमाह मिले तो आप कमेंट में मुझे बताएं। कुल मिला के ये समझ में आ रहा है कि सरकार E Sharm card के द्वारा हमें डायरेक्ट भत्ता देना चाहते हैं ताकि कोई भी दलाल बीच में ना आए। तो आप अगर भत्ता लेना चाहते हो और आपको नहीं आया है या फिर आएंगे कि नहीं, ये सवाल करना है और आपके मन में ये बातें उठ रही है, तो आप मुझे कमेंट में बताएं, मैं ज़रूर हेल्प करूँगा। धन्यवाद।